सऊदी अरब कुरान जलाने के मामले में स्वीडन से खफा राजदूत को किया तलब। सऊदी अरब ने स्वीडन में कुरान का अनादर करने की घटना पर नाराज़गी जताई है। सऊदी अरब के विदेश मंत्रालय ने स्वीडन के राजदूत को बुलाकर उन्हें विरोध नोट सौंपा। सऊदी अधिकारियों ने स्वीडन के चार्ज डी अफेयर्स के सामने वहाँ कुरान के कथित अपमान का विरोध किया और कहा कि इस तरह की घटनाओं को तुरंत रोका जाना चाहिए। सऊदी अरब ने कहा कि इस तरह की धार्मिक भावनाओं को आहत करने की इजाज़त नहीं मिलनी चाहिए। सऊदी ने अंतर्राष्ट्रीय नियम कानूनों का पालन करने की अपील की। स्वीडन कुरान के अनादर के मामले में एक बार फिर से विवादों में घिर गया है। सऊदी अरब के इस विरोध को देखकर जनता ने क्या कहा, आइए बताते हैं। एक यूज़र ने सोशल मीडिया पर कहा, इस मामले में और भी कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। एक ने लिखा, वो सब तो ठीक है, लेकिन ये फॉर्मेलिटी करने से क्या परिणाम हासिल होगा? हमें बतौर उम्मत इस मामले में सख्त से सख्त फैसला लेने की ज़रूरत है। एक यूज़र ने लिखा, पूरी तरह सहमत। ये स्थिति शर्मनाक है, स्वीडिश सरकार इसकी इजाज़त कैसे दे सकती है? चाहे कोई भी धर्म हो, ये दुनिया पूरी तरह से पागल होती जा रही है। एक ने लिखा, सऊदी अरब को इस्लाम के जन्म स्थान के रूप में स्वीडिश चार्ज डी अफेयर को बाहर कर देना चाहिए। एक और यूज़र ने इस मामले में कहा, कमबख्त को ऐसा सजा दिलवाओ जो दुनिया के लिए इबरत बन जाए, दोबारा किसी की हिम्मत ना हो कुरान पाक की बेहुरमती करने की। जो लोग कुरान की बेहुरमती करके खुश होते हैं और जो लोग इनको अपना बाप मानते हैं, वो लोग सच में कुरान का सामना करने से डरते हैं। गौरतलब है कि गुरुवार को इराक की सरकार ने बगदाद से स्वीडिश राजदूत को वापस जाने के लिए कहा। स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम की एक मस्जिद के बाहर हाल ही में कुरान जलाने की घटना हुई थी। इराक ने स्वीडन से अपने राजनयिक को भी वापस बुला लिया है और स्वीडिश कंपनियों से कारोबार निलंबित कर दिया है। इराक में प्रदर्शनकारी बगदाद में स्वीडन के दूतावास के बाहर जमा हो रहे थे। प्रदर्शनकारियों ने स्वीडिश दूतावास के परिसर में आग लगा दी थी। आपकी इस मुद्दे को लेकर क्या राय है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। बेल आइकन बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि देश विदेश से जुड़ी हर अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहें।